ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों दोस्तों Ganpati Visarjan करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि 10 दिन की पूजा पाठ के बाद विसर्जन करते समय हम जाने अनजाने एक छोटी छोटी सी गलतियां कर देते हैं, जिसके कारण हम पाप के भागीदार बनते हैं और हमें पूजा का फल नहीं मिलता। जिस तरीके से हम गणपति जी की स्थापना शुभ मुहूर्त में करते हैं, पूरी पूजा पाठ विधि विधान के साथ करते हैं, ठीक उसी प्रकार से गणेश विसर्जन करते समय भी शुभ मुहूर्त और पूरे विधि विधान का ध्यान रखना चाहिए। भगवान गणेश की स्थापना और विसर्जन पूरी विधि विधान से करने से ही हमारे दुखों का नाश होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में Ganpati Visarjan करते समय हमें पूजा विधि किस तरीके से करनी है, Ganpati Visarjan की तिथि क्या रहेगी, शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, क्योंकि शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य करने से अच्छा फल मिलता है। Ganpati Visarjan भी आपको शुभ मुहूर्त और शुभ समय में करना चाहिए। आइए सबसे पहले जानते हैं Ganpati Visarjan करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है। भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए, मनोकामना पूर्ति के लिए विसर्जन के दौरान हमें किन गलतियों से बचना चाहिए। दोस्तों, जिस दिन आप भगवान गणेश का विसर्जन करने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको मंगल मूर्ति की आरती करनी चाहिए। गणेश जी की प्रतिमा को ले जाते समय इस चीज का जरूर ध्यान रखें कि प्रतिमा का मुख घर के अंदर की तरफ हो और ना कि उनकी पीठ। बहुत से लोग उल्टा ले जाते हैं कि पीठ उनकी घर की तरफ होती है और मुख बाहर की तरफ होता है। मुख हमेशा घर के अंदर की तरफ होना चाहिए और पीठ बाहर की तरफ होनी चाहिए। विसर्जन से पहले भगवान गणेश से जाने अनजाने में हुई गलतियों के लिए क्षमा जरूर मांगे और उनसे प्रार्थना करें कि हे भगवान, हमारे घर में सदैव सुख समृद्धि का वास हो। विसर्जन के पहले नदी या तालाब के किनारे एक बार पुनः श्री गणेश की आरती जरूर करें। इसके बाद सम्मान के साथ प्रतिमा का विसर्जन करें। भगवान गणेश की मूर्ति को फेंकना नहीं चाहिए, उन्हें पूरे आदर और सम्मान के साथ वस्त्र और समस्त सामग्री के साथ धीरे धीरे बहाएं। गणेश विसर्जन की पूजा में नीले या काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए, इस चीज का भी जरूर ध्यान रखें। Ganpati Visarjan करते समय आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। घर में यदि आप गणपति जी का विसर्जन कर रहे हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखें या किस तरीके से घर में गणपति का विसर्जन कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक गमले में पानी डालना है। आप मूर्ति को इस गमले में विसर्जित करें। मूर्ति को गलने के लिए पूर्व या उत्तर दिशा में रखें। मूर्ति विसर्जन का पानी तुलसी के पौधे में ना डालें। गणेश विसर्जन की पूजा विधि दोस्तों किस तरीके से करनी है, क्योंकि विसर्जन की पूजा विधि पूरे विधि विधान से करेंगे तभी आपसे गणपति बाबा प्रसन्न होंगे और आपकी हर मनोकामना को पूरा करेंगे। तो भगवान गणेश की प्रतिमा विसर्जित करने से पहले एक लकड़ी की पटरी पर गंगा जल डालकर उस पर घर की महिलाओं को स्वास्तिक बनाना चाहिए। अब पटरी पर थोड़े से चावल डालिए। चावल आपके टूटे हुए नहीं होने चाहिए। उस पर आप गुलाबी या पीले लाल रंग का कपड़ा बिछा दें। कपड़ा बिछाने के बाद उस स्थान पर बप्पा जी की प्रतिमा को रखें। बप्पा को पटरी पर स्थापित करने के बाद उन्हें फल फूल मोदक का भोग लगाइए। गणेश जी को विदा करने से पहले प्रतिमा की विधिवत पूजा करें। भगवान गणेश की प्रतिमा विसर्जन करने से पहले बप्पा को नए वस्त्र जरूर पहनाएं। बाद में रेशमी कपड़े में मोदक, पैसा, दुर्वा, घास, सुपारी जो आपने रिद्धि सिद्धि नाम स्वरूप उनके दोनों तरफ रखी थी, उन सबको पोटली में बांध करके प्रतिमा के पास रखें। अब घर के सभी सदस्य एक साथ बप्पा की आरती करें और बप्पा का मंत्र बोलते समय या उनका जयकारा लगाते समय बप्पा मोरिया रे बप्पा मोरिया रे की जय जयकार लगाएं। बाद में सभी एक साथ हाथ जोड़कर बप्पा की प्रतिमा के सामने उनसे क्षमा प्रार्थना करें कि हे बप्पा, आप हमारे घर में दस दिन से विराजमान थे, अगर जाने अनजाने कोई हमसे गलती हो गई हो तो हमारी भूल को क्षमा करें, हम तेरे बालक हैं, हमने पूजा पाठ की विधि नहीं पता। भगवान के सामने ये कहकर अगर पूजा में हमसे कोई भी गलती हुई हो तो प्रभु उसको क्षमा करना, अपनी क्षमा याचना जरूर करें। अब बप्पा की मूर्ति को विसर्जन करने के लिए ले जाएं। ध्यान रखें, विसर्जन करते समय बप्पा की प्रतिमा से निकले अन्य कोई भी चीज को इधर उधर ना फेंके, उन्हें भी सभी मान सम्मान के साथ जल में प्रवाह कर दे। मंत्र का जाप जरूर करें। जब आप भगवान गणेश की मूर्ति को स्थापित करते हैं, विसर्जित करते हैं, तो उस समय ओम गं गणपते नमः मंत्र का जाप जरूर करें। आइए अब जानते हैं गणपति बाबा का विसर्जन कब किया जाएगा। गणपति बाबा का विसर्जन अनंत चतुर्दशी के दिन किया जाता है। इस दिन 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति बाबा का विसर्जन किया जाएगा। प्रातःकाल शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट से सुबह सात बजकर नौ मिनट तक का। दोपहर अमृत मुहूर्त सुबह दस बजकर नौ मिनट से दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट तक का रहेगा। शाम का शुभ मुहूर्त चार बजकर दस मिनट से रात के आठ बजकर चालीस मिनट तक का रहेगा। रात्रि में मुहूर्त ग्यारह बजकर चालीस मिनट से एक बजकर दस मिनट तक का उनतीस सितंबर को रहेगा। इस दिन आप गणपति जी का विसर्जन कर सकते हैं। गणपति जी की मूर्ति को जब हम अपने घरों में लाते हैं, उनकी प्राण प्रतिष्ठा कराते हैं, मंत्रों के माध्यम से गणपति जी का आह्वान करते हैं, तो हिंदू मान्यताओं के अनुसार जो भी इस पृथ्वी पर आया है, इस ग्रह पर पैदा हुआ है, उसका जाना जरूरी है। Ganpati Visarjan जन्म और मृत्यु के इसी चक्र का प्रतीक है। अनुष्ठान और परंपराओं के आधार पर विसर्जन आप तीन, पाँच, सात और ग्यारह दिन पर किया जा सकता है। तो दोस्तों, Ganpati Visarjan करते समय इन छोटी छोटी सी बातों का जरूर ध्यान रखें। भूल कर भी विसर्जन करते समय कोई गलती ना करें, वरना आपके दस दिन की पूजा अधूरी मानी जाती है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर कीजिए ताकि और लोग भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक भगवान शिव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखते चलिए।